कि नमस्कार दोस्तों अथर एलिवेटर में आप लोग का स्वागत है और आज हम कि एमडी का कि एट ट्रिपल जीरो आठ हजार कि मेनुवल लिप्ट है उसका एक कंट्रोल पैनल है और एमडी का ही कि यह आपका एरडी है आज मेनुवल का और एरडी का कंट्रोल पैनल का वायरिंग हम बताते हैं कि देखिए इधर से आपका एम सीवी से आउट पुट निकलेगा और इहां इनपुट में जाएगा और इनपुट से निकल के यह इनपुट आउड निकल के आपका उधर के एम सीवी में जाएगा ठीक है और अब कि बारा बोल्ट जो है इधर बारा बोल्ट है यह आपका बारा बोल्ट में चला जाएगा एक वायर ठीक है एफ्ली का एक वायर बारा 12 बोल्ट में चला जाएगा ठीक है और दूसरा वायर है डीजेट का यह डीजेट है डीजेट का दूसरा वायर यहां डी ओफ में जाएगा ठीक है डी ओफ लिकाए ना चाल नमबर डी ओफ में जाएगा डीजेट ठीक है और एंसी का निकल के जाएगा डी एंटी में एंसी का निकल के डी एंटी में जाएगा ठीक है डाउन टर्मिनल है एंसी का निकल के डाउन टर्मिनल में चला जाएगा एंसी से वायर निकल के डाउन टर्मिनल में जाएगा और common common का वायर इधर से common में लगाने का इधर और उसके बाद में जो dnt है dnt में वायर डाल देने का common का वायर dnt में डाल देने का direct लाके ठीक है देखिए common का वायर इधर है common है common का वायर dnt का वायर निकाल के जो पहले का dnt में डाले रहेंगे वो वायर में common वाला लूप होगा ठीक है और nc का वायर dnt में चला जाएगा यह जो वायर है यह आपके ard के nc में लगा है यह जो ब्लेक के पकल में यह रेट वाला है यह वाला ard के यह अंसी में चला जाएगा और जो पट्टा केबल का वायर रहता है dnt का उसको निकाल के और यह लूप हो जाएगा common से common से यह लूप हो जाएगा emd कंट्रोल का ard है ard है और यह कंट्रोल पैनल है गर वीडियो अच्छा लगे प्लीज सस्क्राइब करिए हमारे चैनल को और भी आगे पैनल के बारे में हम बताते रहते हैं